हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. So guys, बहुत ही बड़ी भर्ती निकली है Indian Coast Guard में। जो लोग Apply करना चाहते हैं, जो लोग Indian Coast Guard में जाना चाहते हैं, उन सब लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। Apply करेंगे तो नौकरी पाने के चांसेस 99% है। रीजन क्या है बता दें आपको, 10वीं पास मांगा गया है, यानी कि पेपर जो है उसका सिलेबस बहुत सरल है, बहुत टफ पेपर नहीं होने वाला है, क्योंकि सिलेबस में मैंने देख लिया है, बहुत ही सरल पेपर है। दूसरी बात है, योग्यता 10वीं पास है, इसमें आप Apply कर दीजिएगा, वेट किसी भी चीज़ का मत करना और तैयारी करना, आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप Indian Coast Guard में जाना चाहते हैं। इसका नोटिफिकेशन क्या है, कितनी एज वगैरह है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ, वीडियो में बने रहिएगा। और गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको मिले। और बार बार ऐसा होता है कि आप सरकारी सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे बार बार आप जा नहीं सकते, विजिट नहीं कर सकते। उसका भी एक रीज़न है कि इतना टाइम किसी के पास नहीं होता है कि बार बार सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे जाए, विजिट करे, देखे, तो ऐसा नहीं होता है। और सारी नौकरियां सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे अपलोड भी नहीं की जाती, उस खुद की अदर वेबसाइट पे अपलोड की जाती हैं। तो वो सारी चीज़ें हैं कि यहाँ पे इस चैनल पे आपको मिल जाएंगी कि किसी भी चीज़ में नई वैकेंसी निकलेंगी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, और आप अगर एलिजिबल होंगे तो उसमें आप Apply कर सकते हैं और आपको नौकरी मिल जाएगी, ठीक है ना। तो उसमें आप लोग Apply कर सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत बड़ी नहीं है। उसके लिए आप प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको पता चलता रहे कि कौन सी नई वैकेंसी निकली है, कौन सी नई नौकरियाँ निकली हैं, तो वो चीज़ आपको पता चलती रहेगी, ठीक है। और सबसे अच्छी बात क्या है पता है आपको कि इसमें आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो कुछ नहीं है, फ्री है एकदम, कोई चार्ज नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको फ्री। गाइस प्लीज़ आप लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, क्योंकि लाइव क्लासेस का पूरा शेड्यूल अपना बन चुका है, पूरा कैमरा वगैरह सब मैंने एक्टिवेट कर लिया है, यहाँ पे टीचर वगैरह के भी इंतजाम हो गया है। लेकिन बात यहाँ पे यह आती है कि एक अच्छे लेवल के सब्सक्राइबर्स ना होने की वजह से मैं लाइव क्लासेस अभी नहीं ला पा रहा हूँ। थोड़ा ठीक ठाक कर दो सब्सक्राइब, फिर अच्छी क्लासेस लाते हैं, आपकी कोस्ट गार्ड की भी तैयारी कराएंगे, एस एस सी सी जी एल की भी कराएंगे, एम टी एस बी की कराएंगे, सी एच एस एल की कराएंगे, जी डी की कराएंगे, तो जितनी हो सके अच्छी तैयारी कराएंगे, ठीक है। और आपका स्टार्टिंग क्या है, 5 जून से आप Apply कर सकते हैं, लास्ट डेट आपकी 10 जून, यानी कि 5 दिन ही आपको मिलने वाले हैं, 5 डे ही आपको मिलेंगे Apply करने के लिए, ठीक है। एग्जाम कब होगा आपका, जुलाई में एग्जाम होगा, यानी कि एग्जाम भी जल्दी आ जाएगा। एडमिट कार्ड आपका 20 से 26 तारीख के बीच आपका एडमिट भी एडमिट कार्ड भी आ जाएगा जून में। तो बहुत ही कम टाइम है आप लोगों के पास। और और ओवर इंडिया इसमें वैकेंसी है। मिनिमम एज आपकी 18 साल और मैक्सिमम 22 साल, ठीक है। और इसमें एज लिमिट में छूट भी मिलेगी जो कि आपका एज पर रूल्स के हिसाब से है, 27 साल और 25 साल हो जाएगा। बाकी ये मिनिमम आपका ये एज है 18 से 22 साल। और देख लेते हैं तो आपका क्या है, पोस्ट नेम है, पोस्ट नेम जो है आपका एज नेविक डोमेस्टिक ब्रांच है आपका, ठीक है। ए और पहला पोस्ट है आपका कुक और दूसरा है आपका स्टीवर्ड, ठीक है। तो आपका मिनिमम इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये सैलरी होगी, सॉरी मिनिमम आपकी जो है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये सैलरी होगी शुरुआत में, ठीक है। उसके बाद में आपके पैंतीस हज़ार या आपकी चालीस हज़ार तक बढ़ा के कर दी जाएगी, लेकिन मिनिमम शुरुआत में इक्कीस हज़ार सात सौ पे स्केल आपको दिया जाएगा, ठीक है। एग्जाम क्वालिफिकेशन क्या है कि टेंथ आपका जो है क्लास टेंथ लेवल का एग्जामिनेशन होगा विद आपके पचास परसेंट नंबर होने ही चाहिए, तभी आप अप्लाई करिएगा। पचास परसेंट नंबर या होने चाहिए, अगर जनरल ओबीसी से हैं तो पैंतालीस परसेंट, ठीक है, और टेंथ लेवल में है तो इतना होना चाहिए। आपकी हाइट क्या एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट मिनिमम आपका पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए होना चाहिए। वेट है शुड बी आपका जो वेट है should be proportion in accordance with height and age index, ठीक है। तो एज के हिसाब से भी आपका वेट देखा जाएगा, यानी कि आपकी क्या एज है उस एज के हिसाब से यहाँ पे देखा जाएगा, ठीक है। आपकी हेयरिंग है नॉर्मल होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। मैं यहाँ पे फिजिकल एफिशिएंसी की बात बता रहा हूँ। और फिजिकल फिटनेस आपका क्या है टेस्ट, तो रनिंग आपकी सात मिनट में वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर बहुत ही है, बहुत ही ज़्यादा टाइम है, सात मिनट कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। स्क्वायर यानी कि यूपीएस से आपका पुशअप उप्स जो होते हैं बीस होने चाहिए, पुशअप्स आपका दस होना चाहिए, ठीक है। और क्या है ये आप लोग देख लेना, यहाँ पे मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ, जो चीज़ें हैं आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल मेरा जो मेन मोटिव है आपको यहाँ पे दिखाने का था कि आप लोग देख सकते हैं। और एक चीज़ है, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे अगर आप जाते हैं, इस वेबसाइट पे जाते हैं, इसे दिखा रहा हूँ आपको, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे जाते हैं, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे नहीं, सरकारी नौकरी डॉट कॉम पे जाइएगा, सरकारी नौकरी, ठीक है। नौकरी पे जाएंगे तो यहाँ पे होगा कि प्रीवियस ईयर के आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से आके, और सिलेबस आप यहाँ पे देख सकते हैं, नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, वेबसाइट पे आप जा सकते हैं पाँच जून को, और बस इतना कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अप्लाई करिएगा, मेरी मानिए तो अप्लाई कर दीजिए, किसी भी चीज़ का वेट मत करिए, आपका सिलेक्शन इसमें हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ हो जाएगा, ठीक है। परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ही अच्छी नौकरी है, कोई दिक्कत नहीं है। प्लीज़ अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना गाइज। और आपका मोड ऑफ सिलेक्शन आप coast guard Navik GD ten plus two entry recruitment online form दो हज़ार उन्नीस के लिए, तो प्लीज़ कर देना सब्सक्राइब और इसमें अप्लाई करो, देखते हैं क्या होगा। अप्लाई करते रहिए, हर नौकरी में अप्लाई करते रहिए, ठीक है। और कोई नई नौकरी निकलती है, कोई नई आपकी अपडेट आती है, नई वैकेंसी आती है तो आपको बता देंगे, ठीक है। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल। Thanks for watching.